C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरप्रस्तुत है कक्षा साथ की उर्दू की पाठ्थे पुस्तक अपनी जबान के एक पाठ पर आधारित कारिक्रम मौलाना अबुलकलाम आजाद मौलाना अबुलकलाम आजाद का असलि नाम मौयुद्दीन एहमद था वो 1888 में मक्का में पैदा हुए उनके वालिद अपने समाने के आलमे दीन और मशूर वाइस थे मौलाना कुक 55 से मुताले का शौक था मगर उनके वालिद को ये बात पसंद नहीं थी के वो कूर्स की किताबों के अलावा इधर उधर की किताबे पढ़ें और वक्त खराब करें लेकिन मौलाना आजाद का शौक किसी तरह कम नहीं हुआ वो अपना ये शौक इस तरह पूरा करते के अपने जेब खर्च से मौमबतियां खरीद कर लाते और जब घर के तमाम लोग सो जाते तो मौमबति जला कर लिहाव के अंदर पढ़ते इस स्रसले में उन्होंने एक मरतबा लिहाव भी जला दिया मौलाना आजाद की अदबी जिन्दगी का आगाज 11-12 साल की उम्र से हुआ उन्होंने 13 बरस में फार्सी की तालीम मुकमल की उनका हावजा बला का तेस था वो पहले शायरी और बाद में नसर की जानिब मतवज्ज़ हुए मौलवी अब्दलवाहिद ने उनका तखल्स आजाद रखा उसके बाद उन्हें मौलाना अबुल कलाम आजाद के नाम से शोहरत मिली मौलाना अबुल कलाम ने 15 बरस की उम्र में लिसानुल सदक जैसे जरीदे की इदारत की इसके बाद अलबलाख जारी किया और 20 साल की उम्र में अखबार अलहिलाल के एडिटर बने और बड़ा नाम पाया मौलाना अजाद ने हिंदू-मुस्लिम इत्याद पर जोर दिया उन्होंने बहुत पहले महसूस कर लिया था हिंदुस्तान के अंदर नफरत के बीच बोकर यंग्रेज अपनी हुकूमत मुस्तहकम करना चाहते है हिंदू-मुस्लिम सब एक ही तो है हम सब एक है इसलिए मुश्तर का तहजीब और कौमी यक जहती के तसवर को आउं के बगैर आजादी मुम्किन नहीं ये सब को समझना होगा हाँ ये हम सब को समझना होगा अपने सियासी नजरियात और पुर्जोश सहाफत की वजह से मुलाना को कई बार नजर बंद किया गया मगर वो बहादूर और निडर सिपाही की तरह वतन की आजादी के लिए जिद्दो जहिद करते रहे मुलाना आजाद सच्चे मुहिब्बे वतन थे उन्होंने वतन की आजादी के लिए कैदो बंद की सौबते जहिली लेकिन अपने रास्ते से नहीं हटे उन्होंने दो कौमी नजरिये की मुखालफत की मुसल्मानों को तकसीम के खत्रा से आगाह किया तकसीम के बाद जो फसादात हुए उससे वो बहुत अफसुर्दा थे उन्होंने देली की जामा मस्जिद में हिंदुस्तानी मुसल्मानों के एक जलसे को खिताब किया इस तक्रीर के एक एक लफज से दर्दमंदी का इजहार होता है अजीजों सितारे टूट गए तो क्या हुआ सूरज तो चमक रहा है इससे किरने माम लो और उन अंधेरी राहों में बिछा दो जहां उजाले की सक्त जरूरत है आओ एहद करें कि ये मुल्क हमारा है हम इसके लिए हैं हिंदो मुसलिम भाई भाई हिंदो मुसलिम भाई भाई और इसकी तकदीर के बनियादी फैसले हमारी आवास के बगार अधूरे ही रहेंगे हिंदुस्कान सिंदावाद मुलाना आजाद महात्मा गांधी और पंडिच जवाहलाल नहरू से बहुत करीब थे ये दोनों भी मुलाना की बहुत इज़त करते थे उन्हें अपना करीबी दोस्त मानते थे और उनसे मश्वरे करते थे मुलाना बड़ी अच्छी जबान लिखते और बोलते थे इसमें बड़ी तासीर थी बहुत अच्छी और जोड़दार तकरीर करते थे अंग्रेज हुक्मरा उनसे डरते थे जंग अजादी के दौरान मुलाना ने जो तकरीरे की हैं वो बहुत अहम है आजादी के बाद वो पहले वजीरे तालीम बने वो तालीम को लाजमी समझते थे वो तालीम से समाज में तबदीली लाना चाहते थे तालीम से ही समाज में तबदीली आएगी इंसानी शवर की तरक्की के लिए तालीम लाजमी है औरतों को भी उंची से उंची तालीम मिलनी चाहिए तालीम एक मुल्क की तरक्की के लिए नहायत जरूरी है मुलाना अबुलकलाम आजाद ने मुल्क के तालीमी निजाम का तफसीली जाइजा लेने के लिए कही कमीशन काइम किये उन्होंने जो बड़े सकाफती इदारे काइम किये उनमें सहित अकादमी, संगीत अकादमी और ललित कला अकादमी बहुत मशूर है इंडियन काउंसिल फॉर कल्चरल रिलेशन्स यानि ICCR उनही का काइम किया हुआ इदारा है मौलाना अबुल कलाम आजाद के मजामीन, खुदबात, मकालात और मकातीब के मच्मुएं किताबी सूरत में शाय हो चुके हैं कौल फैसल, तज्किरा मकालात आजाद, तर्जमान अल्कुरान और गुबार खातिर उनकी मशूर किताबे हैं मौलाना का इंतिकाल 1958 में हुआ अगर आप जिनकी सची लगन के साथ तैयार हो गए हैं, तो आपको बतलानी की जुरूरत नहीं, कि आपको ये मुल्की खुदमत में कर अंजाम देनी चाहिए मौलाना अबुल कलाम आजाद अभी आप सुन रहे थे ये कारेकरम क्या है